Arnab Goswami का अरेस्ट हुआ है और अरेस्ट अर्नब का हुआ है, पर दूसरे लोग जो हैं, दूसरे लोगों की हमें बहुत ज़्यादा हिपोक्रेसीज और बहुत ज़्यादा वियर्ड माइंडसेट जो है वो दिखने में आए हैं। सिंपल uh, एक एग्जांपल जो जिससे मैं स्टार्ट करना चाहती हूँ वो है जस्ट मतलब महीने हुए हैं सिर्फ इस बात को, जो agurima joshua का जो जोक का सब हुआ था, पीपल वर शाउटिंग कि मतलब तुम free speech कैसे कर्ब कर सकते हो किसी की, हर चीज़ में free speech free speech free speech. और यहाँ पे ही दिखता है कि लोग free speech को मारो गोली, उनको free speech की कोई नहीं पड़ी है, उनको सिलेक्टिव free speech की ही पड़ी है कि जो मुझे बोलना है, मेरे जैसे लोगों को बोलना है, उन्हें बोल दे दो, बाकी सब के बस अभी का अभी मुंह बंद कराओ। सिचुएशन डिफरेंट है कि जो अरेस्ट हुआ है वो free speech या कुछ बोलने पे या इस पे नहीं हुआ है, कोई ऑल टुगेदर दूसरे केस पे हुआ है। Lot of people don't even know कि वो दूसरे केस पे हुआ है, वो बस खुश है कि हाँ अर्नब uh, कम बात करेगा या अर्नब बात नहीं करेगा, तो they are like ये अच्छा है, और भी जो उसके साथ जर्नलिस्ट है उनको भी डाल दो एक साथ अंदर साथ में। Free speech का मतलब यही होता है that even if I don't agree with what you are saying, I will fight for your right to say it. और जब तक तुम वो सेक्शन में फॉल नहीं करते हो तो प्लीज़ ये free speech का ढोंगना प्लीज़ बंद कर दो। एंड दूसरे तरफ से जो मैंने देखा है, I don't know कब से और कैसे arnab goswami एक right wing हीरो जैसे हो गया है। ये मैंने पहले भी एक वीडियो में बोला था कि लोगों की मेमोरीज जो है ना बहुत ज़्यादा ही I think छोटी हो गई है। इवन तो हमारे पास इंटरनेट है, आप गूगल करके ही पहले की सारी चीज़ें एक क्लिक में आपको मिल सकती हैं, तो भी लोगों को पास्ट याद नहीं रहता। जब पूरा सबरीमाला का केस हुआ था तब अर्नब का क्या स्टैंड स्टैंड था और कितने लोग अगेंस्ट थे। और आज ऐसा भी नहीं है कि लोग सिर्फ उसके लिए हाँ free speech और ये सब के बारे में सपोर्ट कर रहे हैं, सीरियसली उसको कुछ लोगों ने, मैं I read some things I feel like लोगों ने arnab goswami और republic tv को एक right wing हीरो की तरह बना दिया। एंड मुझे पर्सनली तो विद हिम पूरा सरबजीत सिंह का ही केस याद आता है, सरबजीत सिंह एंड जसलीन कौर, जहाँ मतलब तुम बैठ के उधर एक इंसान का पूरा कैरेक्टर ऐसी तरह से मलाइन कर रहे हो, पूरी धज्जियाँ उड़ा रहे हो उसकी लाइफ की, जिसके लिए आज तक अपोलोजाइज नहीं किया है, आज तक एक्नॉलेज भी नहीं किया है कि इतनी बड़ी गलती की है नेशनल टेलीविज़न पे, इतना बड़ा फॉल्स क्लेम डाला है नेशनल टेलीविज़न पे, और आज कुछ लोगों के लिए हीरो है। डायरेक्टली arnab goswami पे जो केस हुआ है उससे रिलेटेड क्या सही क्या गलत, मेरे पर्सनल व्यूज़ जो है उसके बारे में मैं रिजर्व रखना चाहूँगी अपने पास। But the reason I am making this video is for other people, जो मैंने देखा है कि लोगों की खुद की थॉट्स हैं ही नहीं आजकल, जितनी ट्विटर पे है, Instagram स्टोरी शेयर करने पे है, उनके सोशल मीडिया एक्टिविज्म पे है, भेड़ बकरी बन गए हैं सब। और just as an example Kangana सरा जो बोलते हैं बस वही फॉलो करो। I know मैं उनका नाम बहुत लेती हूँ, I think it's my favourite example, but वो लोग या वैसे और भी कोई लोग, उनकी ही बात आप बोल रहे हो, आप खुद से तो सोच रहे हो ही नहीं। पर्सनल थिंकिंग, पर्सनल एनालिसिस तो किसी का है ही नहीं <laughs> फॉर द मोस्ट पार्ट। इससे मेरे को एक्चुअली एक बहुत अच्छा कोट याद आता है बाय ऑस्कर वाइल्ड, जो मैं रीड आउट करूँगी। Most people are other people, their thoughts are someone else's opinions <laughs> and uh, their lives a mimicry, their passions a quotation, which is very very true. और ये केस में तो बहुत ज़्यादा ये दिख गया है। तो नेक्स्ट टाइम आप you know अपना सोशल मीडिया एक्टिविज्म कर रहे हो या अपनी कोई you know अपना ओपिनियन फॉर्म कर रहे हो, कोई चीज़ के बारे में रीड कर रहे हो, सोचो कि यार मैं खुद से सोच रही हूँ इस बार, at least let's not follow the footsteps of other people and that is it जो मुझे इस वीडियो में बोलना है। आपकी क्या थॉट्स है इसके बारे में, not directly about the case and about Arnab's arrest, पर कि लोग जो आपको ऐसा लगता है कि दूसरों की ही बात बोलते हैं, खुद के लिए नहीं सोचते हैं, ऐसा है herd mentality की नहीं है? Let me know in the comments down below and bye bye.